Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं रवा का डोसा। रवा का डोसा बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बनता है और ब्रेकफास्ट में तो हमें बहुत ही टेस्टी और अच्छा लगता है। आपको अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करना। Rava dosa हमें बनाने के लिए हमें चाहिए टू बाउल रवा। हमने एक बाउल में निकाल लिया है। उसके बाद हमने रवे को छाछ में भिगोना है। छाछ थोड़ी खट्टी चाहिए जिससे कि हमने अच्छा सा टेस्ट मिले। हमें छाछ यहाँ टू बाउल ली है। आ, हमें यहाँ कंसिस्टेंसी ऐसी चाहिए कि ना ज़्यादा थिक ना ज़्यादा थिन, वैसी कंसिस्टेंसी हमें चाहिए। उसी तरह से हमने छाछ यहाँ पे मिक्स करनी है। हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है, अच्छी तरह से हिलाना है। उसके बाद हमने यहाँ टेन मिनट्स के लिए रेस्ट करने रख देना है। हम यहाँ और तैयारी कर लेते हैं। हमने यहाँ प्याज कट कर ली है और टमाटर और धनिया पत्ता। इसकी हमने ग्रेवी तैयार करनी है। हमें मिक्सर के जार में यहाँ टमाटर डालकर उसकी ग्रेवी तैयार कर लेते हैं। हमारी टमाटर की ग्रेवी बनके तैयार है। उसके बाद हमें प्याज को भी उसमें डालकर उसकी ग्रेवी तैयार कर लेते हैं। प्याज की भी ग्रेवी रेडी है। उसके बाद हमने जो बैटर को रेस्ट करने रखा था उसको हमें ब्लेंडर से ब्लेंड कर लेना है, जिससे कि अच्छे से वो मिक्स हो जाए। रवा का डोसा बहुत ही टेस्टी बनता है और बच्चों को भी बहुत ही अच्छा लगता है और झटपट बन जाता है। आप भी ट्राई करके ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स पे कि आपने रवा का डोसा बनाया और कैसा बना। हमने अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। हमारा ब्लेंड हो गया है। उसके बाद हमने सारी जो प्योरी तैयार की थी उसमें डाल देनी है। प्याज की प्योरी हमने ऊपर से नहीं डाला, हमने यहाँ प्योरी तैयार की है कि वो अच्छे से अंदर मिल जाए। ऊपर से क्या बच्चों को देखते ही वो कहते कि नहीं मुझे नहीं खाना, इससे क्या इसका टेस्ट अंदर मिल जाता है और खाने में भी अच्छा लगता है। टमाटर की प्यूरी हम डाल देते हैं। हमने नमक वन टीस्पून डाला है। धनिया पत्ता हम डालेंगे।
सारा कुछ डालकर हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। सब कुछ अच्छे से हमें ऐड कर देना है। सब कुछ डालने के बाद हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छे से मिक्स हो जाए उसके बाद हमारा बैटर रेडी है डोसा बनाने के लिए। ये रवा का डोसा बहुत टेस्टी भी लगता है, ज़्यादा झंझट भी नहीं होती। ऐसे हमने भिगोया और हमारा बैटर रेडी है बनाने के लिए। हमने लोटी को रख दिया है गैस पे। इस तरह से हमें डालकर अच्छे से करना है जिससे कि हमारा डोसा थिन बने और अच्छे से चारों ओर से फैले। अच्छे से पक जाए, चारों ओर से हमें तेल डालना है, फिर ही हमें बाद में ही हमें पलटना है। ये देखो फ्रेंड्स, एक साइड से अच्छा सा पक गया है। अब दूसरी ओर हमें पकाना है, थोड़ा सा ही तेल डालना है। लो फ्लेम में ही हमें पकाना है। ये लो फ्रेंड्स, हमारा डोसा बनकर रेडी है। हम सर्व कर लेते हैं। हमारा हेल्दी एंड टेस्टी rava dosa बनकर रेडी है। हम सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। अगर आपको ये मेरी rava dosa की रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। बाय बाय।